नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल पर दोस्तों साब को मारने के संबंध में अकसर कई लोग कहने लगते हैं कि मत मारो इने भगा दो या जाने दो दरसल इसके पीछे भारतिय अध्यात्म और दर्शन का ग्यान जुपा है भारतिय दर्शन में कहा गया है कि जीने का हक सभी को है इसलिए किसी जीव की हत्या नहीं करनी चाहिए लेकिन जोती शास्त्र इससे एक कदम और आगे जाकर इसकी व्याख्या करता है जोती शास्त्र क मिलता है बहुत से लोगों की जनम पत्री में काल सर्प सर्प दोश और पित्र दोश होने की स्थीति में भी यही कारण बताए जाते हैं कि व्यक्ति ने पूर्व जनम में सर्प मारने का अपराद किया होगा दोस्तों जरा सोचिए क्या हुआ होगा जब एक औरत ने फावडे का जोड़ा अगर कहीं भी दिख जाए तो उसे मारना तो दूर उसे कभी छेड़ना भी नहीं चाहिए क्योंकि कहते हैं कि नागिन अपने मरे हुए नाग की आँखों में देख कर ये पता लगा सकती है कि उसके नाग को उससे जुदा करने वाला आखिर कौन है और जब तक नागिन अपना बदला पूरा ना कर ले वो चैन से नहीं रहती और ऐसा ही कुछ हुआ उत्तर परदेश के एक छोटे से गाउं में रहने वाली आरती देवी के साथ में जहां आरती के हांथों से नाग की मौत हो गई और फिर जो हुआ उसके साथ उसे देख कर आपके भी र लोग खेती बारी करके अपना गुजारा करते हैं दोस्तों एक दिन एक नाग नागिन का जोड़ा उस गाउं में भ्रह्मन करते हुए वहां के खेतों में पहुँच गया तीन दिन तक वो जोड़ा खेतों में चक्कर लगाता रहा कई लोगों ने उन्हें देखा भी कि ऐस और अखेती और उसकी पतनी आरती अपनी खेत में फावडे से काम कर रहे थे तप ही वहां पर एक नाग नागिन एक दूसरे से बिचड़ गए और नाग अपनी अकैली नागिन को ढूंडते ढूंडते उसी जगह पहुँच गया जहां सुरेश अपनी पतनी के साथ अपनी खेत में काम कर रहा था तब ही अचानक आर्थी के फावड़े से कट कर उस नाग की मौत हो गई क्योंकि उस नाग का सर आर्थी के फावड़े से कट गया था ये देखकर आर्थी के पसीने चूट गए और वो जोर जोर से चिलाने लगी तब ही पास में काम कर रहा सुरेश वह पहुंच गया आरती ने सुरेश से घबराती हुए कहा कि मैं अपना काम कर रही थी पर अचानक से ये नाग मेरे फावडे के नीची आ गया और इसका सर कट गया तब सुरेश बोला कि हमारा काम खेती करना है नाग नागिन का खेतों में आना और हमारे हाथों मारे जाना तो मा इस घटना को जादा घंबीरता से लेने की जरूरत नहीं है लेकि आरती यह जानती नहीं थी कि यह नाग साधारन नहीं बलकि इच्छाधारी नाग है सुरेश की बाते सुनकर अब आरती की हिम्मत थोड़ी और बढ़ गई और उसने उस नाग को फावडे से उठा कर खेत की चारियों में ही डाल दिया और यही उसकी जिंदगी की सबसे बड़ी भूल थी क्योंकि वो इस बात से अंजान थी कि वो इच्छाधारी नाग है और उसकी नागिन भी इच्छाधारी है शाम का समय हो गया था तो ऐसे में सुरेश और उसकी पतनी अपनी घर चले गए और घर जाकर दोनोंने खाना खाया और आराम करने के बाद दोनों बेफिक्र होकर सो गए लेकिन वह नागिन कहां शांत रहने वाली थी और उसने अपने नाग का बिदला लेने के लिए उसी दिन उसकी मौत के पांच घंटे बाद नागिन इसके गाउं में आ गई और आरती के चिलाते हुए गाउं के बाहर एकत्रित हो गए फिर वो नागिन गाउं के महादेव के मंदिर में चोटी पर जाकर बैट गई और देखते ही देखते उसने एक विशाल रूप धारन कर लिया वो देखने में बोखत ही भयंकर और डरावनी लग रही थी उसका ऐसा रूप देख वहां मौजूद लोगों के होश उड़ गए उसको शान्त करने के लिए मंदिर के पुजारी ने मंतरों का उचारन जोर जोर से करना शुरू कर दिया कुछी देर में नागिन अपने साधारन रूप में परिवर्तित हो गई और मंदिर से उतर कर दूर जाने लगी वो पूरी तरह से शान्त होकर अपने रास्ते जली गई फिर पुजारी को आरती ने अपने साथ घटी घटना के बारे में बताया क्योंकि आरती को संधेह था कि शायद ये सब उसी वज़े से हो रहा है पुजारी ने आरती को एक मंतरों का ताबीज बना कर दिया और कहा कि मैं बस तुम्हारी रक्षा कर सकता हूँ लेकिन तुम्हारे करमों को मिटाया नहीं जा सकता वो इच्छाधारी नागिन है जो आज नहीं तो कल अपने नाग की मौत का बदला जरूर लेगी लेकिन यह ताबीज उसको तुम्हारे पास नहीं पहुँचने देगा दोस्तो अब आरती की उम्र 80 साल की है लेकिन वह ताबीज को हमेशा अपने पास रखती है इसलिए वह आज तक नागिन से सुरक्षित है दोस्तो इच्छाधारी नाग नागिन का रहसे उनकी शक्तियों में ही छुपा होता है वे इंसानों की मनोकामनाओं को पूरी करने में सक्षम होते हैं ये एक ऐसी शक्ति है जो सभी मनुश्यों के लिए अनुपलब्ध है ग्वालियर में नाग की मौत के बाद नागिन ने जो किया उसे देख लोगों के होश उड़ गए जानकर आपके भी रौंग्टे खड़े हो जाएंगे नमशकार दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से दोस्तों सची श्रद्ध से कमेंट्स में जरूर लिखे हैं हर हर महादेव दोस्तों कहते हैं कि नाग नागिन का सनहे एक दूसरे के लिए अटल अटूट होता है वो एक दूसरे के बिना एक पल भी नहीं रह सकती और इसलिए नाग नागिन के उपर बहुत से फिल्मे भी बनाई गई हैं दोस्तो भारत में नाग नागिन को लेकर लोगों के मन में गहन आस्था है और इनको बहुत ही पवित्र वे देव तुल्या माना जाता है इसी वजह से ही यहां इनके कई मंदिर स्थापित किये गए हैं भारत में बहुत से फिल्मे भी नाग नागिन पर बनाई गई हैं लेकिन नाग नागिन की एक ऐसी घटना आज हम आपको बताने वाले हैं जहां नाग की मौत के बाद उसकी नागिन ने करी सारी हदे पार ये घटना फिल्मों की कहानी को भी पीछे छोड़ देगी कहा जाता है कि वर्ष 2015 में एक दिन मध्य परदेश राज्ये में स्थित गवालियत शहर में ट्रांस्पोर्ट नगर के गेट नंबर एक के पास नाग नागिन का एक जोड़ा रोड पार कर रहा था तब ही वहां से एक ट्रक तेज रफतार से निकला जिसकी चपेट में आकर नाग कुचला गया और उसकी मौके पर ही मौत हो गई उस नाग की मौत के बाद नागिन ने उसी के पास ही अपना डेरा जमा लिया जिस वजह से उस रोड पर बहुत लंबा जाम लग गया फिर उस नागिन को वहां से हटाने के लिए एक साप पकड़ने वाले को बुलाया गया जिसने उस नागिन को वहाँ से हटा कर जंगल में छोड़ दिया लेकिन इसके अगले दिन उस नागिन ने उसी स्थान पर जहां पर वो नागी मौत हुई थी वही पर आकर अपने खुट के प्रान भी त्याग दिये अपने प्रिये नाग के व्योग में दम तोडने के बाद स्थानिय लोगों के दुआरा पूर्ण विधी विधान के साथ उनका अंतिम संसकार किया गया और उनके शरीर को ले जाकर गंगा नदी में प्रवाहित कर दिया गया इन दोनों के प्रेम को देख कर और इससे प्रभावित होकर स्थानिय लोगों ने वहां एक मंदिर का निर्मान करवाया जिसमें नाग नागिन की मूर्ती को स्थापित कर दिया गया इस स्थान पर हर वर्ष नाग पंचमी के दिन भव्य मेले का आयोजन किया जाता है जहां सैकडों की संख्या में लोग जमा होते हैं और इस नाग नागिन के मंदिर के दर्शन करते हैं इस मंदिर की विशेशता ये है कि यहां हिंदू और मुसलिम दोनों ही आकर नाग क्या राय है नीचे कमेंट बोक्स में लिख करके जरूर से बताईए यदि ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे एक लाइक करके अपने दोस्तों और रिष्टेदारों में जादा से जादा शेयर कर दे महादेव शिव के सचे भक्त कमेंट बोक्स में हर हर महादेव जरूर से लिख दे आगे भी ऐसे वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके पास वाले बैल आइकन को भी दबा ले जल्द मुलाकात होगी आप से किसी अगली वीडियो में तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद